तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए सेकेंड ईयर के 3rd सेमेस्टर के यानी कि तृतीय सेमेस्टर के एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र के न्यू सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में है, उनको आज की ये वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आने वाले हैं, जो प्रश्न आएंगे वो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेबस और टॉपिक्स से ही आएंगे। तो यदि आपको प्रश्नों से पहले अगर आपको सिलेबस और टॉपिक्स के बारे में जानकारी रहेगी तो आपको प्रश्नों का उत्तर तैयार करने में या फिर प्रश्न जब भी आप देखेंगे तो आपको समस्याएं नहीं होंगी कि ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया। क्योंकि भाई सबसे पहले आपको सिलेबस के बारे में जानकारी होनी चाहिए। आपका जो सब्जेक्ट है शिक्षा शास्त्र एजुकेशन, उसमें लेसन कौन-कौन से, कितने लेसन हैं और लेसन में क्या कौन-कौन से नाम का लेसन है, उसमें क्या बताया गया है, ये तो जानकारी होनी चाहिए। अदरवाइज आप शिक्षा शास्त्र में क्या पढ़ लेंगे, क्या पढ़ लेंगे। शिक्षा शास्त्र में बहुत कुछ आ जाता है, लेकिन आपके जो सिलेबस में, जो टॉपिक्स में वही प्रश्न आ, वहीं से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, तो वही आपको तैयार करना है, ठीक है। तो चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं और प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, B S second year semester आपका थर्ड है यानी कि तृतीय सेमेस्टर है, और सब्जेक्ट आपका एजुकेशन यानी कि शिक्षा शास्त्र है, और क्वेश्चन पेपर यानी प्रश्न पत्र का नाम है, ठीक है, फिलोसफिकल, सोशियोलॉजिकल, पॉलिटिकल इकोनॉमी और पर्सपेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन। तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसी प्रश्न पत्र से संबंधित होंगे, और जितने भी सब्जेक्ट हैं, चाहे आपका एजुकेशन हो, चाहे आपका पॉलिटिकल साइंस हो, सोशियोलॉजी है, हर सब्जेक्ट जो है वो आठ चैप्टर आठ यूनिट में डिवाइड है। सेम उसी तरह ये भी सब्जेक्ट आठ यूनिट आठ चैप्टर और आठ टॉपिक्स में डिवाइड है। चैप्टर बोले, यूनिट बोले, या फिर आप लोग टॉपिक्स बोले, सब एक ही है, ठीक है। और आठ यूनिट में डिवाइड होते हैं, और ये आठ यूनिट पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो इंग्लिश में है। आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं अगर आप इंग्लिश में आप समझ सकते हैं, लेकिन हमने इसको, आ, हिंदी में कन्वर्ट कर लिया ताकि आप अच्छे से समझ सकें और हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए हमने इसको हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है, जो कि हम आपको हिंदी की ओर ले सक ले चलते हैं इसी पूरे सिलेबस की ओर। तो फर्स्ट यूनिट यानी कि फर्स्ट जो चैप्टर है, इसमें से कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे। तो पहला है शिक्षा एवं दर्शन। शिक्षा एवं दर्शन एक बहुत बड़ा टॉपिक है। देखिए, शिक्षा एवं दर्शन में प्रश्न बनेंगे, शिक्षा की परिभाषा तैयार कर लेना, फिर दर्शन की परिभाषा तैयार कर लेना। शिक्षा और दर्शन में संबंध, शिक्षा दर्शन किसे कहते हैं, शिक्षा दर्शन की परिभाषा बताइए, ये क्वेश्चन बनेंगे। उसके बाद दर्शन शास्त्र का अर्थ बताइए, दर्शन शास्त्र की परिभाषा दीजिए, ठीक है। तो दर्शन शास्त्र एवं संकल्पना एवं दर्शन शास्त्र में अंतर, यानी कि दर्शन और दर्शन शास्त्र, जो दर्शन शास्त्र है एक सब्जेक्ट है दर्शन शास्त्र, ठीक है, और दर्शन और दर्शन शास्त्र में आपको डिफरेंस तैयार कर लेना कर लेना, ठीक है। तो दर्शन शास्त्र के बारे में जान लीजिए क्योंकि बार बार आ रहा है। तो दर्शन शास्त्र का मतलब होता है कि ज्ञान का प्रेम। दर्शन का मतलब होता है ज्ञान का प्रेम। इस दर्शन का मतलब होता है ज्ञान का प्रेम, लेकिन यहीं पर आप अच्छे से और भी परिभाषा लिख सकते हैं। दर्शन शास्त्र का अर्थ परिभाषा जानिए। अभी तक आपने दर्शन जाना, लेकिन दर्शन शास्त्र की परिभाषा सुनिए और इसका अर्थ समझिए, ठीक है, या किसे कहते हैं परिभाषा जानिए। तो जो सामान्य और आ, मौलिक प्रश्न रहते हैं उनके सुव्यवस्थित अध्ययन को हम दर्शन शास्त्र कहते हैं। यानी कि आप इस प्रकार कह सकते हैं कि सामान्य और मौलिक जो प्रश्न हैं उनके सुव्यवस्थित, यानी कि एक ढंग तरीके से, ठीक है, एक सीरियल से, इसी चीज़ को बोला जाता है सुव्यवस्थित अध्ययन को हम दर्शन शास्त्र कहते हैं। इसके अंतर्गत अस्तित्व आ जाता है, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, तर्क आ जाता है, ठीक है, मूल्य आ जाता है, मन आ जाता है, ठीक है, तो ये सब आ जाते हैं इसके अंतर्गत। एग्जाम्पल के रूप में आप लिख सकते हैं इस तरह, ठीक है। और यहाँ बनेगा क्वेश्चन दर्शन और दर्शन शास्त्र में, दर्शन और दर्शन शास्त्र में संबंध बताए, दर्शन और शिक्षा शास्त्र में संबंध बताए, शिक्षा में। तो शिक्षा का मतलब आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा मतलब शिक्षा का मतलब आप जानते हैं, शिक्षा का मतलब कि ज्ञान, ठीक है, और विद्या, और एग्जाम्पल के रूप में आप लोग कैसे कह सकते हैं कि धर्म की शिक्षा, भाषा विज्ञान की शिक्षा, ठीक है, तो ये अब आ जाएगा इसके अंतर्गत, ठीक है। सिंपल सी अर्थ और परिभाषा हो गई शिक्षा की। और दर्शन एवं शिक्षा की शाखाएँ, यानी कि इनकी ब्रांच कौन-कौन सी हैं, एक मुख्य होता है और उसकी बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, तो उनकी शाखाओं के बारे में आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। ये होगा फर्स्ट यूनिट से संबंधित क्वेश्चन। अब सेकेंड यूनिट में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिसमें से आपको देखने को मिलेंगे क्वेश्चन, तो है कि प्राचीन भारतीय इतिहास का संक्षिप्त परिचय लिखना है। प्राचीन भारतीय, जो भारतीय प्राचीन मतलब कि देश है हमारा भारतीय प्राचीन, इसका संक्षिप्त परिचय लिखना, प्राचीन भारतीय का संक्षिप्त परिचय लिखना है। और उसमें दर्शन के बारे में भी आपको तैयार कर लेना है। और उसमें जो टॉपिक्स हैं, वेदांत मतलब वेद, जो हमारे धर्म में वेद हैं, और जो भगवत गीता है, ठीक है, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे यूनिट नंबर सेकेंड में। और अगले नंबर यानी कि थर्ड यूनिट में आपको पश्चिमी का संक्षिप्त परिचय, तो पश्चिमी के अंतर्गत आपको जो दर्शन आएंगे उसमें आदर्शवाद क्या है, आदर्शवाद की परिभाषा दीजिए, प्रकृतिवाद क्या है, व्यवहारिकता क्या है। ये सब टॉप लेवल के टॉपिक्स हैं जिनसे पिछले वर्षों में लगातार प्रश्न पूछे गए हैं, तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। ये है टॉपिक्स के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद अगला यूनिट आ जाएगा फोर्थ नंबर।
कुछ प्रमुख शैक्षिक विचारक, यानी कि कुछ शिक्षा शास्त्र के प्रमुख विचारक जिन्होंने शिक्षा शास्त्र के विकास में या फिर शिक्षा को और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, इसमें बढ़ोतरी कैसे किया जा सकता है, इसका विकास कैसे किया जा सकता है, लोगों के अंदर इसके प्रति इंटरेस्ट कैसे जगाया जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार के कुछ प्रमुख विद्वानों ने, कुछ प्रमुख हमारे देश के जो क्रांतिकारी रहे हैं, उन्होंने उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रयास किया है, ठीक है, ताकि हर एक इंसान के जीवन में शिक्षा होनी चाहिए, पढ़ाई ज़रूर करें, ठीक है। और शिक्षा का क्या आ, मतलब कि योगदान है या फिर शिक्षा से हम लोग क्या क्या अचीव कर सकते हैं, ये सब इन विद्वानों ने बहुत तरीके से अपने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। जिसमें से प्रमुख शैक्षिक विचार क्या हैं महात्मा गांधी जी के शिक्षा को लेकर, स्वामी विवेकानंद जी के क्या विशेषता मतलब कि शिक्षा को लेकर उद्देश्य हैं, क्या क्या इन्होंने शिक्षा के उद्देश्य बताए हैं, शिक्षा के बारे में इन्होंने क्या एक्सप्लेन किया है, ये आपको लिखना है। इसी तरह बी आर अंबेडकर यानी कि भीमराव अंबेडकर ने शिक्षा के क्या क्या उद्देश्य बताए हैं, शिक्षा किस लिए ज़रूरी है, शिक्षा को किस प्रकार लोगों तक पहुंचाने का इन्होंने अपना आ, जो अपना जो तरीका है वो पेश किया है, ठीक है, या फिर अपने तरीके से इन्होंने किस प्रकार बताया कि शिक्षा ज़रूरी है। रूसो जो कि प्रमुख विद्वान हैं और डेवी जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन सभी प्रमुख जो हमारे विचारक हैं, शैक्षिक विचारक, इन्होंने अपना अपना बहुत ज़्यादा योगदान दिया है शिक्षा के क्षेत्र में, ताकि लोग इससे वंचित न रह जाएं। तो ये रहा आपका फोर्थ नंबर यूनिट, इन्हीं से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिफ्थ नंबर यूनिट में आपको भारतीय समाज का परिचय, तो यानी कि भारत देश का जो समाज है उसके बारे में जानकारी, जिसमें से पहले पॉइंट में आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि भारतीय समाज में बहुलवाद एवं विविधता किसे कहते हैं, भारतीय समाज में बहुलवाद और विविधता का क्या योगदान है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, उद्देश्य हो सकता है, या फिर हो सकता है उद्देश्य क्या है। अगला पॉइंट है कि भारतीय समाज का सामाजिक अस्तिकरण, जात वर्ग लिंग। जात यानी कि जात में आप लोग जानते हैं कि ठीक है, S C S T O B C backward ये सब आ जाएगा, ठीक है। और वर्ग लिंग, लिंग आप लोग समझते ही हैं, वर्ग भी आप लोग जानते हैं, ठीक है, और जात भी आप लोग अच्छे से जानते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, लिंग के बारे में, वर्ग किसे कहते हैं, लिंग किसे कहते हैं, जात किसे कहते हैं, जात के अंतर्गत जो अलग अलग सब कैटेगरी है, लिंग के अंतर्गत जो महिला पुरुष हैं, ठीक है, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इनको ध्यान रखना है, ये टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे, ओके। अगला है सिक्स नंबर यूनिट, इसमें स्कूली शिक्षा और समाज से संबंधित क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि सामाजिक संगठन के रूप में विद्यालय के बारे में बताइए। सामाजिक संगठन के रूप में विद्यालय किस प्रकार बढ़ोतरी कर रहा है, फिर विद्यालय का क्या योगदान है, ठीक है। उसके बाद सामाजिक परिवर्तन एवं शिक्षा, सामाजिक परिवर्तन क्या है एवं शिक्षा क्या है, दोनों की परिभाषा प्लस दोनों में डिफरेंस प्लस एक दूसरे में संबंध किस प्रकार का है, ऐसा क्वेश्चन फंस सकता है। और अगला कि सामाजिक गतिशीलता एवं शिक्षा, यानी कि सामाजिक गतिशीलता और शिक्षा ये दोनों किस प्रकार आपस में भिन्न है या फिर एक प्रकार दोनों में किस प्रकार का संबंध है, या फिर इसकी वजह से सामाजिक गतिशीलता की वजह से शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, ठीक है, ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। ये टॉपिक्स हो गए। अब यूनिट नंबर सेवन में आपके शिक्षा के राजनीतिक परिप्रेक्ष्य, जिसमें से मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य, ठीक है, संविधान में मौलिक अधिकार के बारे में बताया गया है और मौलिक कर्तव्य के बारे में बताया गया है, ठीक है। और हर एक इंसान के अलग-अलग, देखिए, हर एक इंसान के अलग-अलग अपने कर्तव्य हैं और अलग-अलग अधिकार हैं, लेकिन जो संविधान में बताए गए हैं उन्हीं के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आप पूरी तरह फ्रीडम है, स्वतंत्र हैं, कहीं पर भी जा सकते हैं, कुछ लीगली कर सकते हैं, कुछ चीज़ की शुरुआत कर सकते हैं। ये आपके देश के जो कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, उसमें पूरी तरह बताया गया है कि आपके पूरे मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य में, ठीक है। ये एक टॉपिक है कि मौलिक कर्तव्य कितने हैं, मौलिक अधिकार कितने हैं, तो मैंने आपको कई बार बताया भी होगा मौलिक अधिकार के बारे में, जो कि और मौलिक कर्तव्य के बारे में भी कई बार बताया होगा। तो सुन लीजिए, मौलिक अधिकार छः होते हैं और मौलिक कर्तव्य ग्यारह होते हैं, ठीक है। तो कौन-कौन से हैं इनके बारे में आपको हमारी जो पीडीएफ आएगी क्वेश्चन आंसर वाली उसमें मिल जाएगा। और एक और टॉपिक है निर्देशक सिद्धांत, यहाँ पे वीडियो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यूनिट नंबर एट में आपको देखने को मिल सकता है शिक्षा के आर्थिक परिप्रेक्ष्य यानी कि फाइनेंशियल परिप्रेक्ष्य, जिसमें से विकास संकेतक के रूप में शिक्षा, सतत विकास के लिए शिक्षा, संयुक्त राष्ट्र सह सह शाब्दी विकास लक्ष्य वी एस सतत विकास लक्ष्य, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो क्वेश्चन तो कम आएंगे, लेकिन एक क्वेश्चन फंस सकता है, सतत विकास के लिए शिक्षा और प्लस संग, विकास संकेतक के रूप में शिक्षा, ये दो टॉपिक्स हैं, इन वीडियो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये रहा पूरा का पूरा सिलेबस एकदम हिंदी में, एकदम पूरा सरल भाषा में। एक बार वीडियो को देखने से या फिर एक बार पढ़ने से इन टॉपिक्स को आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा, कम से कम दो से तीन बार वीडियो देख लेंगे तो आपके दिमाग में कुछ ना कुछ ज़रूर बस जाएगा, ठीक है। बाकी हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएंगी, उसमें जो क्वेश्चन होंगे वो इसी पूरे पूरे सिलेबस टॉपिक से होंगे, साथ साथ में उसका उत्तर भी होगा। फिर महासंग्राम वीडियो चलेंगे, फिर महासंग्राम रिवीजन वीडियो चलेंगे, इसी तरह पूरे एग्जाम की तैयारी आपको हम करा देंगे, ठीक है। बाकी ये पूरा पूरा सिलेबस टॉपिक्स बता दिया, यहीं से प्रश्न आएंगे। आप अगर तैयारी करना चाह रहे हैं तो तैयारी कर सकते हैं धीरे धीरे करके। इनके बारे में थोड़ा थ्योरी पढ़ लीजिएगा ताकि आपको आने वाले दिनों में समस्याएँ ना आए, ठीक है। बाकी हिंदी में है इसलिए मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत भी कर दिया, और बाकी आप इन सभी के बारे में गूगल पे सर्च करके थोड़ी थ्योरी यानी कि डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको हेल्प मिल जाएगी आने वाले एग्जाम में। तो ये आपका अपना ही चैनल है success2u, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें, और मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में। जय हिंद।